खबर है, इंडेन आज लॉन्च करेगी एक्स्ट्रा तेज गैस सिलेंडर। दोस्तों, इंडेन 19 फरवरी को एक्स्ट्रा तेज सिलेंडर लॉन्च करेगा। इसकी विशेषता यह है कि सामान्य गैस के मुकाबले जलने पर इस गैस का तापमान पैंसठ डिग्री अधिक होगा, जिससे 7 से 10 प्रतिशत तक गैस की बचत होगी। इससे भोजन बनाने में समय की बचत भी होगी। खबर है, बजट सत्र में जवाब देने के लिए मंत्रियों को मिली ज़िम्मेदारी। दोस्तों, jharkhand विधानसभा का बजट सत्र 26 फरवरी 2021 से निर्धारित है। इसके लिए jharkhand के कई मंत्रियों को सरकार का पक्ष रखने के लिए जिम्मेवारी दी गई है। इसको लेकर मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। खबर है, एनएचएआई ने किया आगाह, जल जालसाज बेच रहे हैं ऑनलाइन फास्टैग। दोस्तों, नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने कहा कि कुछ जालसाज ऑनलाइन नकली फास्टैग बेच रहे हैं, जो बिल्कुल एनएचआई और आईएचएमसीएल के फास्टैग जैसे हैं। नकली फास्टैग फास्टैग टोल प्लाजा पर काम नहीं करेंगे, इससे टोल प्लाजा पार नहीं कर सकते हैं। फास्टैग इस्तेमाल करने वाले को ऐसे जालसाजों से बचना चाहिए। दोस्तों, मौसम की बड़ी खबर, आज भी हो सकती है कुछ इलाकों में बारिश। जी हाँ, 19 फरवरी को कुछ जगहों पर गर्जन या वज्रपात के साथ हल्की बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताया है। वहीं 20 और 21 फरवरी 2021 को मौसम शुष्क रहेगा और आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं 22 और 23 फरवरी को मौसम मुख्यतः शुष्क रहेगा और आसमान मुख्यतः साफ रहेगा। खबर है, बेरमो का ऊपर घाट में विस्फोट की साजिश नाकाम। दोस्तों, बेरमो एसडीपीओ को मिली गुप्त सूचना के आधार पर पेंक नारायणपुर थाना क्षेत्र में छापेमारी कर भारी मात्रा में पावर जेल, जिलेटिन, डेटोनेटर सहित विस्फोटक पदार्थ जब्त किए हैं। खबर है, पीएम किसान योजना का लाभ उठाने वाले 33 लाख फर्जी किसानों पर होगी बड़ी कार्रवाई। दोस्तों, राज्य सरकारों ने देश भर से ऐसे 33 लाख लोगों की पहचान कर ली है जो मापदंड के अनुसार इसका लाभ पाने के लिए अयोग्य थे, लेकिन उन्होंने सरकारी खजाने को लगभग ढाई हजार करोड़ रुपए का चूना लगाया है। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों से इन अयोग्य लोगों से तत्काल वसूली शुरू करने को कहा है। हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, बिहार, jharkhand, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र समेत कुल 18 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों प्रदेशों में वसूली की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बाकी राज्यों में भी वसूली जल्द ही शुरू की जा सकती है। खबर है, दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएट पास के लिए वैकेंसी। दोस्तों, भारतीय वायुसेना में ग्रुप सी के कई असैनिक पदों पर बम्पर भर्तियां होने वाली है। यह वैकेंसी, यह भर्ती दसवीं पास से लेकर ग्रेजुएट तक के उम्मीदवारों के लिए निकली है, जिसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू भी हो चुकी है। वायुसेना की इस भर्ती में आपको ऑफलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन फॉर्म नोटिफिकेशन के साथ ही अटैच कर दिया गया है। आपको उसका प्रिंट निकालकर उसमें मांगी जानकारियां भरकर दिए गए पतों पर भेजना होगा।
खबर है, अब सरकार नहीं वसूलेगी कोई भी नया टैक्स। दोस्तों, अब केंद्र सरकार की ओर से आम आदमी को बड़ी राहत मिली है। मीडिया की खबरों को माने तो सरकार ने कहा है कि आम आदमी पर कोई भी नया कर नहीं लगाया जाएगा, यानी अमीरों पर जो कोविड सेस लगाने की मांग उठी थी वह नहीं लगाया जाएगा। दरअसल सरकार चाहती है कि संकट के इस समय में लोगों को पैसों की दिक्कत न हो। कोविड सेस लगाने से लोगों के हाथों में आने वाला पैसा कच कुछ कम हो जाएगा और ऐसे में लोग खर्चे कम कर देंगे, इसलिए सरकार ने नया कर न वसूलने का फैसला लिया है। खबर है, भारत ने कोरोना वैक्सीनेशन में कई देशों को छोड़ा पीछे। दोस्तों, भारत में कोरोना वैक्सीनेशन का काम काफ़ी तेजी से जारी है। आपको बता दें कि एक महीने में ही भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा कोरोना वैक्सीन लगाए जाने के मामले में चौथे नंबर पर पहुंच गया है। यह खास इसलिए भी है क्योंकि भारत में कोरोना की वैक्सीन को लगाने की शुरुआत अमेरिका, ब्रिटेन, जर्मनी और इटली जैसे देशों के बाद हुई। भारत में 16 जनवरी से कोरोना की वैक्सीन का अभियान शुरू हुआ था और 16 फरवरी तक देश में अट्ठासी दशमलव पाँच सात लाख हेल्थ वर्कर्स को वैक्सीन की पहली डोज लगाई जा चुकी है। साथ ही इसमें सवा दो लाख लोगों को दूसरा डोज भी लगा दिया गया है। खबर है, केंद्रीय विद्यालय में गर्मी की छुट्टियां स्थगित, एक अप्रैल से शुरू होगा नया सत्र। दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय में गर्मी की छुट्टी अगले आदेश तक स्थगित कर दी गई है। सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा को लेकर केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी केवीएस ने सभी केंद्रीय विद्यालय को इसकी सूचना दी है। आपको बता दें कि बोर्ड परीक्षा 4 मई से 11 जून तक चलेगी। इसी बीच 11 मई से 20 जून तक केंद्रीय विद्यालय में गर्मी की छुट्टी होती है। बोर्ड परीक्षा के कारण स्कूल खुले रहेंगे, सारे शिक्षक आएंगे। इस बीच ऑनलाइन कक्षाएं चलेंगी या छात्रों को बोर्ड परीक्षा के दौरान स्कूल बुलाया जाएगा। खबर है, एलपीजी गैस सिलेंडर केवल उनहत्तर रुपए में, आज ही उठाए ऑफर का लाभ। दोस्तों, गैस सिलेंडर हर घर में इस्तेमाल किया जाता है, फिर चाहे वो शहर हो या गांव। कुछ समय पहले ही सरकार ने एलपीजी के दाम में पचास रुपये बढ़ा दिया है, जिसके बाद बिना सब्सिडी वाले चौदह दशमलव दो किलोग्राम के एलपीजी सिलेंडर का रेट बढ़कर सात सौ उनहत्तर रुपये हो गया है। बता दें कि इस महीने गैस सिलेंडर की कीमतों में ये दूसरी बार बढ़ोतरी हुई है। रसोई गैस के दाम पहले पच्चीस और फिर पचास रुपये बढ़ाए गए, लेकिन अब आप इस महंगे सिलेंडर को केवल उनहत्तर रुपये में खरीद सकते हैं। आप पेटीएम से अपना एलपीजी सिलेंडर बुक कर सात सौ रुपये तक का कैशबैक पा सकते हैं। देश के अधिकतर भागों में एलपीजी सिलेंडर सब्सिडी के बाद सात सौ से सात सौ उनहत्तर रुपये के बीच है। ऐसे में पेटीएम ने खास मौका निकाला है। खबर है, जियो ने लॉन्च किया नया रिचार्ज ऑफर, 28 फरवरी तक ही उठा सकते हैं लाभ। दोस्तों, रिलायंस जियो ने अपने ग्राहकों के लिए नया रिचार्ज ऑफर पेश किया है, जिसकी शुरुआत 16 फरवरी से हो गई है। जियो रिचार्ज ऑफर का फायदा 28 फरवरी 2021 तक ही उठाया जा सकता है। इस ऑफर के तहत रिचार्ज कराने पर कैशबैक और रिवॉर्ड जैसे ऑफर्स मिल रहे हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि जियो के रिचार्ज पर सौ रुपये तक का कैशबैक और एक हज़ार रुपये तक का रिवॉर्ड भी मिल रहा है। नए ऑफर के तहत यदि आप पेटीएम से अपने जियो नंबर को रिचार्ज करते हैं तो सौ रुपये तक का कैशबैक मिलेगा।
खबर है, स्कूलों के लिए शॉर्ट टर्म शैक्षणिक कैलेंडर होगा तैयार। दोस्तों, झारखंड शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद में सोलह राज्य सोलह जिलों के शामिल शिक्षकों को सत्रह फरवरी तक साप्ताहिक शैक्षणिक कैलेंडर तैयार कर उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया था। शिक्षकों ने उसे तैयार कर झारखंड शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद को सौंप दिया है। सभी शिक्षक अपने घर में रहकर ही इस कैलेंडर को तैयार किए हैं। खबर है, केंद्रीय विद्यालयों में शिक्षकों के पद पर निकली भर्तियाँ। दोस्तों, देश भर के विभिन्न शहरों में स्थित केंद्रीय विद्यालयों में contract teacher, PGT, TGT, PRT और अन्य की भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। खबर है, एनपीसीआई ने दी चेतावनी, अब इस नए तरीके से लोगों के बैंक खाते हो रहे हैं खाली। दोस्तों, एसएमएस के नाम पर फर्जीवाड़े की घटनाएँ तेजी से बढ़ रही हैं। इस फर्जीवाड़े को लेकर National Payment Corporation of India यानी कि एनपीसीआई ने लोगों को चेतावनी दी है। एनपीसीआई ने कहा है कि ऑनलाइन यूजर्स की तादाद बढ़ रही है, इसलिए ऐसी वारदातें भी सामने आ रही हैं। एनपीसीआई ने लोगों से आग्रह किया है कि सुरक्षित बैंकिंग का सहारा लें और फ्रॉड होने से बचें। एनपीसीआई ने कहा है कि एसएमएस के जरिए फ्रॉड के स्कैम में तेजी आ रही है, क्योंकि लोग दिनों दिन ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का माध्यम अपना रहे हैं। इस फ्रॉड या स्कैम से बचने का तरीका यही है कि सेफ बैंकिंग का सहारा लें और अनवेरीफाइड लिंक्स पर क्लिक न करें। खबर है, आरबीआई में नौकरी का मौका, सतहत्तर हजार दो सौ आठ तक सैलरी। दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने कई पदों पर भर्ती निकाली है। ऐसे में आरबीआई में नौकरी की राह देख रहे युवाओं के लिए सुनहरा मौका है। दरअसल आरबीआई ने नॉन सीएसजी, जी हाँ, नॉन सीएसजी के कई पदों पर वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। योग्य और इच्छुक इस भर्ती के लिए 10 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। खबर है, पीएम किसान स्कीम की अगली किस्त पाने के लिए बताना होगा ये नंबर। दोस्तों, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। अगर आपको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत सालाना छह हजार रुपये मिल रहे हैं या फिर आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपके लिए जरूरी खबर है। केंद्र सरकार ने पीएम किसान सम्मान निधि के पात्रता के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। इस योजना के तहत अब सरकार उन्हीं किसानों के खाते में पैसा डालेगी जिनके नाम से खेत होगा। सरकार ने साफ कर दिया है कि इस योजना का लाभ उन्हीं किसानों को मिलेगा जिसके नाम दाखिल खारिज यानी म्यूटेशन होगा। इस नए नियम के मुताबिक जिन लोगों ने अपने नाम से जमीन का दाखिल खारिज नहीं करवाया है उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। खबर है, निसंतान दंपतियों को मोदी सरकार की बड़ी सौगात, बच्चा गोद लेना अब ऐसे हुआ आसान। दोस्तों, अगर आप अनाथ बच्चे को गोद लेना चाहते हैं तो ये खबर आपके लिए काम की है। अब पूरे देश में बच्चा लेने, जी हाँ, बच्चा गोद लेने की प्रक्रिया को और आसान कर दिया गया है, कर दिया जाएगा। मोदी सरकार बुधवार को ही जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 में नए संशोधन को मंजूरी दे दी है।
अब 8 मार्च के बाद संसद में कभी भी बजट सत्र के दौरान इसे पेश किया जा सकता है। इसके बाद बच्चे को गोद लेने की सारी प्रक्रियाओं को जिला मजिस्ट्रेट और अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट अपने स्तर पर ही सुलझा देंगे। जी हाँ, आपको जानकारी दे दें कि कुछ सालों में बच्चे को गोद लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना अनिवार्य किया गया था।